बारहवीं कक्षा की पाठ्यपुस्तक आरोह से पाठ दस आप सबके सामने पेश है और इस पाठ से संबंधित कवि का जीवन परिचय इस भाग में हम पढ़ेंगे। कवि का नाम है umashankar joshi जी। इनका जन्म हुआ था सन 1911 में गुजरात में। इनकी कुछ प्रमुख रचनाएं हैं जिनमें से हैं विश्व शांति, गंगोत्री, निशीथ, प्राचीना, आतिथ्य, वसंत वर्षा, महाप्रस्थान, अभिज्ञा, ये सभी एकांकी के नाम हैं। सापना भारा, शहीद, ये कहानी है। श्रावणी मेणो, विसामो, ये उपन्यास हैं। पारकंजन्या, ये निबंध है। गोष्ठी, उघाड़ी बारी, क्लांत कवि, महा महा महारा सोनेट, स्वप्न प्रयाण, ये उनके संपादन हैं। सन उन्नीस सौ सैंतालीस से संस्कृति पत्रिका का उन्होंने संपादन करना शुरू किया था। संस्कृति पत्रिका का नाम है और पत्रिका जिसे हम मैगजीन कहते हैं उसका संपादन umashankar joshi जी ने सन उन्नीस सौ सैंतालीस से जब भारत आज़ाद हुआ, देश आज़ाद हुआ, तब से शुरू किया। इनका निधन हुआ सन उन्नीस सौ अट्ठासी में। तंग आ गया हूँ बड़ों की अल्पता से, जी रहा हूँ देख कर छोटों की बड़ाई। यहाँ ये पंक्ति बतलाती है कि बड़ों की अल्पता से जीवन तंग सा आ हो गया है, परेशान सा हो गया है, जीवन में कोई खुशी नहीं है बड़ों की कमी से। और अब मैं जो जी रहा हूँ वो छोटों की बड़ाई को देखकर जी रहा हूँ। बीसवीं सदी की गुजराती कविता और साहित्य को नई भंगिमा, नया राह दिखा दिखाने वाले कवियों में से एक है umashankar joshi जी। तो वो एक नई भंगिमा और नया स्वर देने वाले umashankar joshi जी जो हैं वो साहित्यिक अवदान यानी जो उनका योगदान है वो पूरे भारतीय साहित्य के लिए महत्वपूर्ण है। भारत के साहित्य में सभी भाषा का जो साहित्य है वो आता है और क्योंकि umashankar joshi जी जो है मुख्य रूप से गुजराती साहित्य से संबंधित है, तो गुजराती साहित्य को उन्होंने जो अपना एक योगदान दिया वो योगदान उनको पूरे भारतीय साहित्य के लिए महत्वपूर्ण माना जाता है, जो उन्होंने अपना योगदान साहित्य के लिए और पूरे भारतीय साहित्य के लिए दिया है गुजराती कविता और साहित्य के जरिए। उनको परंपरा का गहरा ज्ञान था। कालिदास के अभिज्ञान शाकुंतलम और भवभूति के उत्तर रामचरित का उन्होंने गुजराती में अनुवाद भी किया। और सभी जानते हैं कि कालिदास की रचना अभिज्ञान शाकुंतलम और भवभूति के उत्तर रामचरित को, लेकिन जब umashankar joshi जी ने उसको गुजराती में अनुवाद किया तो उसका रसास्वादन गुजराती भाषी ने भी लिया। ऐसे अनुवाद गुजराती साहित्य की अभिव्यक्ति अभिव्यक्ति क्षमता को बढ़ाने वाले थे और जिस तरीके से उन्होंने इसका अनुवाद गुजराती में किया उसका प्रभाव ये हुआ कि साहित्य की जो अभिव्यक्ति है, जो गुजराती साहित्य है, वो और भी बढ़ चढ़कर सामने आया और उसकी क्षमता जो है वो पाठकों में अपने आप को बतलाने की और भी बढ़ने लगी। बतौर कवि उमाशंकर जी ने गुजराती कविता को प्रकृति से जोड़ा, आम जिंदगी के अनुभव से परिचित कराया। अब जिस तरीके से हम प्रेमचंद की रचनाओं में आम जीवन को देखते हैं, वैसे ही हमें यहाँ पे भी बताया जा रहा है कि उमाशंकर जी जो हैं उन्होंने गुजराती भाषा के माध्यम से अपनी रचना को तो पेश किया ही, भारतीय साहित्य को भी मजबूत बनाने में अपना एक योगदान दिया, महत्वपूर्ण योगदान दिया। और जब गुजराती साहित्य को उन्होंने सामने लाया तो साहित्य को उन्होंने प्रकृति से जोड़ा सबसे पहले, और साथ ही आम जिंदगी जो आम जीवन है उससे भी लोगों को उसके अनुभव से परिचित कराया और उसको एक नई शैली दी, उसको एक नया नया तरीका दिया। जीवन के सामान्य प्रसंगों पर सामान्य बोलचाल की भाषा में कविता लिखने वाले भारतीय आधुनिकतावादियों में अन्यतम है जोशी जी। जैसा कि पहले होता था कि बड़े-बड़े विषयों को लेकर कविताएं लिखी जाती थी, रचनाएं पेश की जाती थी, लेकिन जब ये प्रचलन सामने आया कि आम जीवन लोगों के सामने पेश किया जाए तो सभी कवियों ने, रचनाकारों ने, लेखनी चलाने वालों ने इसमें अपने हाथ चलाए और आम जीवन को, आम प्रसंगों को, यानी कहानियों को, यानी जो व्यक्ति आम जीवन जी रहा है उसकी जिंदगी को रूबरू कराने का प्रयास कराया और उससे संबंधित जो कहानियां हैं उनके जीवन में जो घटित होती हैं वो पेश करना शुरू किया। और इसी तरीके से ये प्रयास umashankar joshi जी ने भी अपनी साहित्यिक भाषा गुजराती भाषा के माध्यम से लोगों के सामने इसे रखा। कविता के साथ साथ साहित्य की दूसरी विधाएं भी हैं और वो विधाएं बहुत ही प्रचलित है लोगों में, और कविता के साथ साथ साहित्य की दूसरी विधाओं में भी उनका जो योगदान है बहुत ही बहुमूल्य है, खासकर साहित्य की आलोचना में। निबंधकार के रूप में गुजराती साहित्य में बेजोड़ माने जाते हैं। umashankar joshi उन साहित्यिक व्यक्तित्व में है जिनका भारत की आज़ादी की लड़ाई से रिश्ता रहा है। umashankar joshi का जो एक रोल रहा है, जो उन्होंने भूमिका निभाई है भारतीय साहित्य को ऊंचा उठाने में और गुजराती भाषियों को आगे बढ़ाने में, उनको एक कदम एक पायदान और आगे बढ़ाने में, उसी के साथ साथ उनका एक बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्तित्व है जो उन्होंने भारत की आज़ादी की लड़ाई में जो रिश्ता रखा है उसकी आज़ादी की लड़ाई से, वो उनके स्थान को और भी मजबूत बना देता है। आज़ादी की लड़ाई के दौरान वे जेल भी जा चुके हैं। और इस तरीके से हमें यहाँ पर ये पता लगता है कि umashankar joshi जी जो है मुख्य रूप से गुजराती भाषी में भाषी हैं और उन्होंने साहित्य भी उसी में रचा है और उस साहित्य को आगे बढ़ाने में उन्होंने अपना बहुत बड़ा योगदान दिया है और साथ ही देश को आज़ाद कराने में भी उनकी बहुत बड़ी भूमिका रही है और देश को आज़ाद कराने के चक्कर में वो जेल भी जा चुके हैं।
यहाँ प्रस्तुत कविता जो है जिसका नाम है chhota mera khet, उसको खेती के रूपक में कवि कर्म के हर चरण को बांधने की कोशिश के रूप में पढ़ी जा सकती है। अब हमने अपने पाठ्यक्रम में कई ऐसी कविताएँ, रचनाएँ, कहानियाँ पढ़ी हैं जहाँ पर किसी एक विषय को समझाने के लिए एक ऐसा उदाहरण लिया जाता है जहाँ उस उदाहरण के रूप में ही बात की जाती है, लेकिन जो उसमें निहित अर्थ है उसको हमें अलग से समझना पड़ता है। वैसे ही कविता chhota mera khet है जहाँ पर खेत से संबंधित बातें करते हुए कवि कर्म, कवि कर्म क्या है? किसी विषय के बारे में गहराई से सोचना, उसको कविता का रूप देना, उस कविता के रूप को साथ लेकर चलते हुए विचार को बेहतरीन तरीके से पेश करना, ये कवि कर्म है। और पाठकों तक उसको उसके एक उचित संदेश के साथ पाठकों तक पहुंचाना, ये सब कुछ जो है कवि कर्म है। और इसको रूपक रूप देते हुए उन्होंने खेती से जोड़ते हुए उसके प्रक्रिया को उससे जोड़ते हुए पाठकों के सामने रखा है। और इसी के लिए जो chhota mera khet कविता है उसको रूपक कविता बोला जाता है। कागज का पन्ना जिस पर रचना शब्दबद्ध होती है, जिस पर रचना जो है शब्दबद्ध करना यानी लिखी जाती है, कवि को एक चौकोर खेत की तरह लगता है। इस खेत में किसी अंधड़, अंधड़ यानी आशय भावनात्मक आंधी से होगा। अंधड़ का मतलब वैसे आंधी से संबंधित है, आंधी तूफान से है, लेकिन कवि जिस विषय को लेकर चल रहा है उस विषय के अर्थ में यहाँ पर भावना रूपी जो आंधी आती है व्यक्ति के अंतर्मन में, जब कभी भावनाओं की उमड़ घुमड़ मचती है, बहुत वेग से, तेजी से कई भावनाएँ उसे एक साथ उद्वेलित करती हैं, परेशान करती हैं, तो उस आंधी की यहाँ पर बात हो रही है के प्रभाव से किसी क्षण एक बीज बोया जाता है। जैसे कोई बीज जमीन में बोया जाता है और वो अंकुरित हो जाता है, वैसे ही एक बीज, एक विचार व्यक्ति के मन मस्तिष्क में आता है और जब उस विचार को विस्तृत रूप दिया जाता है तो वो उसको अंकुरित होता हुआ देखा जा सकता है। उसी तरीके से जिस तरीके से एक बीज को जो जमीन में दबा हुआ है उसको अंकुरित होते हुए प्रत्येक व्यक्ति देखता है, प्रकृति देखती है। यह बीज रचना विचार और अभिव्यक्ति का हो सकता है। यह मूल रूप कल्पना का सहारा लेकर विकसित होता है और इस प्रक्रिया में स्वयं विगलित हो जाता है। उससे शब्दों के अंकुर निकलते हैं और अंततः कृति एक पूर्ण स्वरूप ग्रहण करती है, जो कृषि कर्म के लिहाज से पुष्पित पल्लवित होने की स्थिति है। साहित्यिक कृति से जो अलौकिक रसधारा फूटती है, साहित्यिक कृति से यानी साहित्य जो हमें कृति दिखाता है, उससे जो हमें विचार मिलते हैं, उससे जो अलौकिक रसधारा फूटती है, अलौकिक जो संसार से संबंधित ना हो, जो हमें ऐसा ज्ञान दे, वो अलौकिक है। उससे जो रसधारा फूटती है यानी उससे जो हमें ज्ञान मिलता है, वह क्षण में होने वाली रोपाई का ही परिणाम होती है। यानी जो असलियत में खेती की जाती है उसमें जो रोपाई होती है और कितने दिनों बाद जब बीज बोया जाता है उसमें अंकुरण होता है, वो बड़ा होता है, फल देता है, उसमें दाने आते हैं, फसल पकती है, तो ये प्रक्रिया बहुत लंबी चलती है। लेकिन यहाँ पर जो कृषि कर्म से संबंधित उसको जोड़ते हुए जो कवि कर्म दिखाया जा रहा है, यहाँ होने वाली रोपाई जो है उसका परिणाम हमें तुरंत देखने को मिलता है। यहाँ तुरंत एक बीज जो विचार के रूप में हमारे मन मस्तिष्क में आता है और फिर वो फलता फूलता है, विस्तृत रूप लेता है, रचना का रूप लेता है और तुरंत हमें ऐसा एक ज्ञान दे जाता है जो हमें फसल पकने के स्वरूप जो अनाज फल के रूप में मिलता है, वो ज्ञान हमें कवि कर्म के द्वारा तुरंत रोपाई के माध्यम से ही मिल जाता है। पर यह रस धारा अनंत काल तक चलने वाली कटाई उत्तम साहित्य कालजयी होता है और असंख्य पाठकों द्वारा असंख्य बार पढ़ा जाता है। सभी को पता है कि एक बेहतरीन रचना जब पाठकों द्वारा पसंद की जाती है तो वर्षों तक, सदियों तक वो जानी जाती है। वैसे ही जैसे कि एक फसल को काटने के लिए लंबा समय लग जाता है, उसी तरीके से अनंत काल तक चलने वाली उसकी कटाई होती है, से भी कम नहीं होती है। खेत में पैदा होने वाला अन्न कुछ समय के बाद समाप्त हो जाता है, किंतु साहित्य का रस कभी चुकता नहीं है। यानी साहित्य में जो बीज रोपा जाता है और जब वो फल देने लगता है तो वो फल सारी जिंदगी मिलता रहता है और वो सदियों तक अपना रसास्वादन कराता रहता है। दूसरी कविता यहाँ पर जोड़ी गई है जिसका नाम है bagulo ke pankh। ये कविता एक सुंदर दृश्य की कविता है। यहाँ पर bagulo ke pankh कविता से एक सुंदर सा दृश्य सामने लाया जाएगा। सौंदर्य का अपेक्षित प्रभाव उत्पन्न करने के लिए कवियों ने कई युक्तियां अपनाई हैं। यानी कविता एक बेहतरीन तरीके से विचार को पेश करने वाला माध्यम होता है, लेकिन कविता को सुंदरता देना भी कवि अपना धर्म, एक सर्वोपरि धर्म मानता है। तो यहाँ पर उस सुंदरता को लाने के लिए कई तरीके अपनाते हैं कविगण। तो वो युक्तियां, वो तरीके अपनाए गए हैं, जिनमें से सबसे प्रचलित युक्ति है सौंदर्य के ब्यौरों के चित्रात्मक वर्णन के साथ अपने मन पर पड़ने वाले उसके प्रभाव का वर्णन। यानी कोई कवि किसी भी कविता को किस तरीके से प्रस्तुत करता है, वो कवि कर्म कैसे कैसे किन स्टेप्स से गुजरता है। कोई विचार आता है तो वो उसको विस्तृत रूप में देता है, उसके मन मस्तिष्क में उस विचार को, उस विषय को लेकर क्या भावनाएँ हैं या क्या वो सोचता है उसको लेकर, या फिर कवि ने जो देखा हो अपने आम जीवन में, वो उस देखी हुई चीज को लेकर उसके मन मस्तिष्क में क्या चीजें चल रही हैं वो उसको कविता का रूप देता है। तो उस सौंदर्य को देखकर और उस चित्र को देखकर मन पर जो आने वाले विचार होते हैं, प्रभाव होते हैं, उसको वर्णित करना ही जो है वो सौंदर्य को वर्णित करना होता है और वो बहुत बेहतरीन रूप धारण करके बहुत अच्छे परिणाम भी देता है। वस्तुगत और आत्मगत के संयोग की यह युक्ति, वस्तुगत और आत्मगत बड़े शब्द हैं और यहाँ पे बड़ा अर्थ भी रखते हैं। वस्तुगत जो हमने देखा, फिर उसको देखने के बाद हमने जो सोचा और समझा वो आत्मगत, आत्म यानी हमारा अपना, वस्तु जो हम वस्तु देख रहे हैं उससे संबंधित चीजें जो हम देख रहे हैं, महसूस कर रहे हैं, अनुभव कर रहे हैं। तो वस्तुगत जो कवि ने देखा और आत्मगत जो उसे देखने के बाद उसने अपने मन मस्तिष्क में और उसकी आत्मा ने समझा। तो वस्तुगत और आत्मगत के संयोग की जब ये दोनों चीजें जुड़ जाती हैं तो कवि उसको एक कविता का रूप देता है और उसको शब्दबद्ध करता है और लिख देता है। तो ये क्या हो गया, वस्तुगत और आत्मगत का संयोग होना। तो यही संयोग की ये युक्ति पाठक उस मूल सौंदर्य के काफी निकट ले जाती है। जोशी जी इस कविता में ऐसा ही है, जोशी जी की इस कविता में ऐसा ही हमें देखने को मिलेगा। कवि काले बादलों से भरे आकाश में पंक्ति बनाकर उड़ते सफेद बगुलों को देखता है। वे कजरारे बादलों के ऊपर तैरती सांझ की, सांझ यानी शाम की श्वेत काया के समान प्रतीत होती है। श्वेत यानी सफेद, काया यानी माया। यह दृश्य इतना नयनाभिराम है कि कवि और सब कुछ भूलकर उसी में अटका सा रह जाता है। यानी ये दृश्य इतना ज़्यादा आंखों में समा जाने वाला होता है, उसको इतना ज़्यादा आकर्षित करता है कि कवि सब कुछ भूल जाता है उसको देखने के लिए। वह इस माया से अपने को बचाने की गुहार लगाता है। क्या ये सौंदर्य से बांधने और बंधने बिंधने की चरम स्थिति को व्यक्त करने का एक तरीका है? प्रस्तुत दोनों कविताओं का गुजराती से हिंदी रूपांतरण रघुवीर चौधरी और भोला भाई पटेल ने किया है। यानी जो ये कविता हम पढ़ रहे हैं, ये कविता लिखी तो गई है umashankar joshi जी द्वारा ही, लेकिन उन्होंने ये लिखी थी गुजराती भाषा में और इसका हिंदी अनुवाद जो है वो रघुवीर चौधरी जी ने किया था और भोला भाई पटेल जी ने किया था, जिसको हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं और अपने पाठ्यक्रम में आगे इस कविता को समझेंगे।